Hello and namaste to all the lovely viewers watching this video. Welcome back to Enchanting Lights. दोस्तों, आज हम कुछ इंटरेस्टिंग सा वीडियो बनाने वाले हैं एक बार फिर से। और जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ अक्रेलिक पेंट की बॉटल्स मैंने रखी हुई हैं। सो ये दोस्तों, ये अक्रेलिक पेंट की एम्प्टी बॉटल्स हैं जिससे हम आज का डीआईवाई करने वाले हैं। तो इन पेंट की बॉटल्स के अलावा मैंने कुछ अक्रेलिक कलर्स लिए हुए हैं, फैब्रिक ग्लू लिया हुआ है, फेविक्रिल का मोल्डेड क्ले है, टैल्कम पाउडर है, ब्रशेज़ है और एक पेन है क्ले को रोल करने के लिए। तो इन बहुत ही कम चीज़ों से हम आज का डीआईवाई करने वाले हैं, लेकिन बहुत ही ब्यूटीफुल सा डीआईवाई बनने वाला है हमारा। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। और अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, इन छोटी बॉटल से मैंने एक और फ्रूट कैंडल का वीडियो बनाया हुआ है, तो वो भी वीडियो ज़रूर चेक कीजिएगा। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी आपको। तो आइए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। सो फ्रेंड्स, मैंने ये एक एम्प्टी पेंट बॉटल ली हुई है जिसको मैंने बहुत अच्छे से पेंट वगैरह सब निकाल के क्लीन कर लिया है। और ये लिड जो है इसको मैं अलग कर दूंगी, इसका हमको यूज़ नहीं है। सो, इससे मैं एक बहुत प्यारी सी डॉल्स बनाने वाली हूँ using this bottle and moulded clay. So सबसे पहले मैंने मोल्डेड क्ले के दोनों वेरिएंट हार्डनर और रेजिन जो है वो इक्वल प्रपोर्शन में ले लिए हैं। ये दो रहते हैं, एक हार्डन रहता है, हार्डनर रहता है और एक रेजिन रहता है। सो, इसको हमको इक्वल प्रपोर्शन में लेना होता है। सो, थोड़ा थोड़ा करके जितनी ज़रूरत है उतना लेके इन दोनों को मैं अच्छे से मिला दूंगी। अच्छे से इसको मिक्स कर देना है। सो फ्रेंड्स, मैंने इस तरीके से एक सर्कुलर शेप में दोनों वेरिएंट्स को मिक्स करके एक सर्कल बना लिया है जो कि हमारे डॉल का हेड होने वाला है। सो, इसे बस जेंटली इस तरह से प्लेस करना है। मैं इसे खड़ा रख रही हूँ इस तरह से और इसको हाथों की हेल्प से हल्का हल्का दबा के एक गोल शेप दे दूंगी ऐसे। अब नेक्स्ट है दोनों क्लेज को फिर से लेके इसको रोल करके हम इस बॉटल के जो नीचे का हिस्सा है उसे कवर करेंगे। थोड़ा सा टैल्कम पाउडर लेके और अपने हाथों पे भी थोड़ा सा लेके इसे स्प्रेड कीजिए।
दोस्तों यूजुअली इस टाइप की बॉटल्स हमारे पास बहुत होती हैं स्पेशली जब हम पेंटिंग वगैरह करते हैं। बट वो करने के बाद हम इन्हें यूजुअली फेंक देते हैं। तो इन बॉटल्स को ना फेंकते हुए इससे बहुत प्यारे प्यारे डी हम कर सकते हैं। इसमें से एक मैं आज आपको बता रही हूँ। इस तरीके से इसे मैंने पतला बेल दिया है। ब्रश या पेन की सहायता से आप कर सकते हैं, या छोटे बेलन की हेल्प से, और इसे सामने का पोर्शन कवर कर लें। अब इसी तरीके से मैं पीछे का पोर्शन भी कवर कर लूँगी। सो, मैंने मोल्डेड क्ले से चारों तरफ़ से इस बॉटल को कवर कर लिया है और ये हमारा हेड पोर्शन है और ये बॉडी है हमारे डॉल की। तो मैंने इस तरह से इसे रोल कर लिया ताकि ये कम्प्लीटली जो मोल्डेड क्ले है ये अच्छे से स्मूथ हो जाए और इसमें कोई भी लम्स या फिर किसी टाइप का कुछ बाइंडिंग ना रहे। तो इस टाइप से ये रेडी है। अब हम हमारे डॉल के बाल और उसकी हेयर स्टाइल की तरफ़ चलेंगे। सो थोड़ा सा मैंने मोल्डेड ले लिया है। अगेन बालों के लिए मैं इसे रोल करूँगी। और इस तरह से मुझे शॉर्ट रखने हैं डॉल के बाल। तो इस तरह से मैं इसे लगाऊँगी। इसमें अगर आप चाहें तो थोड़ा सा ग्लू भी लगा सकते हैं, बट सूखने के बाद ये पर्टिकुलर जो पोर्शन है ये अपने आप हार्ड हो जाएगा। सो, अगर आप ग्लू नहीं भी लगाते हैं तो चलेगा, बस इसे अच्छे से दबा दीजिए। मैंने ये डॉल के बाल बना दिए। पीछे से भी हमें अच्छे से इसे प्रेस कर लेना है। बहुत ज़्यादा प्रेस मत कीजिए, थोड़ा सा साइड से ये लगे कि ये बाल हैं तो कम्प्लीटली इसे हमको मर्ज नहीं करना है दोनों क्ले को। अब यहाँ पे मैं एक छोटा सा बन बनाऊँगी। सो एक छोटा सा मैंने मोल्डेड का पीस लिया। इसे मैं ग्लू की हेल्प से चिपका लेती हूँ क्योंकि सूखने के बाद ये निकलने का चांस है। सो, इसको सिक्योर करने के लिए मैं हल्का सा ग्लू लेके इसे फिक्स कर दूँगी।
कुछ इस तरीके से। ये मैं एक जापानीज डॉल दिखा रही हूँ आपको बनाना। हम इस तरह से अलग अलग टाइप के डॉल्स बना सकते हैं। सो ये हमारी डॉल का हेयर बन के तैयार हो गया। सो uh, फ्रेंड्स मैंने क्ले को रोल करके इस टाइप के uh, हमारे डॉल के ड्रेस के लिए उसकी स्लीव्स बना ली है। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने ऐसा रोम्बस के शेप में इसे कट करके इस तरीके से स्लीव बना के इसे चिपका दिया है। अब हम जो जापानीज फ़ैन है वो बनाएँगे डॉल के हाथ में। उसके लिए मैंने थोड़ा सा पाउडर डाल के एक सेमी सर्कल शेप रोल करना है। और इसे अपने हाथों से थोड़ा सा फ़ैन का शेप दे दूँगी। और इस तरीके से इसे बीचों बीच चिपका देना है। क्योंकि हमारा क्ले गीला है तो ये फ़ैन अपने आप इसमें स्टिक हो जाएगा। आप चाहे तो थोड़ा सा ग्लू लगा के या फेविकॉल लगा के भी इसे चिपका सकते हैं। सो, इस तरह से हमारी डॉल का एक प्रॉपर जो टेक्सचर है या एक प्रॉपर लुक है वो रेडी हो गया। अब नेक्स्ट हम इसे अच्छे से पेंट करेंगे। सो गाइज़ इस तरह से मेरी प्यारी सी जापानीज़ डॉल रेडी है और आप देख सकते हैं कितनी ब्यूटीफुल लग रही है ये डॉल। कोई भी इसे कह के बोल नहीं पाएगा कि एक वेस्ट पेंट बॉटल से हमने बनाई हुई है। सो, दोस्तों ट्राई कीजिए ये अमेजिंग डीआईवाई और अपने कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइए कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा। मैंने इसी तरह से और कुछ डॉल्स बनाई हुई हैं जो मैं आपको दिखाती हूँ। आप इस तरह से सीख रशियन डॉल बना सकते हैं या फिर एक और मैंने ये जापानीज़ डॉल ही बनाई हुई थी विद डिफरेंट हेयर स्टाइल, या फिर इस तरह से एक हैट वाली आप बना सकते हैं, या तो इस तरह से विथ पोनीज बना सकते हैं। सो, देखा आपने कितना आसान था। ये प्यारी डॉल्स सिर्फ कुछ ही मिनटों में बन के रेडी हो जाती हैं और काफ़ी कम सामान में ये डॉल्स हम बना सकते हैं। तो आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो एक लाइक और थम्स अप ज़रूर दीजिएगा इस वीडियो को और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। So thank you so much दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए। बाय बाय, सायोनारा।